आपको स्बागत करता हूं हमारा अधना इंट्रक्टिव चनल आज हम बात करने वाले हैं आज का चेप्टर बहुत ही बड़िया है क्योंकि आज हम शिखेंगे कुछ इंटर्नल वेरिंग के लिए के बारे में केबल कितने टाइप्स होते हैं और कौनसा कौनसा केबल्स हम यूज करते हैं जैसे की एनेम केबल्स, आरमट केबल, अंडरगांट, फीडर केबल, लोग अलटेज रोयार, थ, HNN, TAC, डबलन वायर क्या होता है वीडियो को स्कीब ना करेके, फास लेके लास तक जरूर दिखिए, तो शुरू करते हैं एक अन्वन फैक्स से, फैक्ट नमबर वान, थॉमास एडिशन इस दा फादर अफ इलेक्ट्रिक केबल, हाँ, जो उन घर पे नर्मानी जो यूज करते हैं केबल्स उनको पहले डिर अगर यह चीज आपको पाता था, तो बहुत ही बढ़िया है, अगर नहीं पता था प्लीज एक थमसपता बनता है ना, चलें, अब हम कुछ केबल के बारे में बात करें, सबसे पहले देखेंगे कि यह केबल होता क्या है, चाईशा बात कि यह केबल इस ता कलेक्शन आप सम ORS, जिसमें power transmit होता है, जिसके अंदर क्या होता है, कुछ आउटर में जाकेट रहता है, अगर मैं जाकेट को खुलू, तो उसके अंदर और यह कुछ layers रहता है, layers के अंदर और बी कुछ layers के बाद मारा ORS रहता है, और ORS के अंदर कुछ score या strand हमार रहता है, तो कह सकता हूँ, ORS के अंदर बहुत सरा layer बनके, जो उसको sheet कहते है, sheet 1 के मेरा cable रहता है, अब बद करेंगे कुछ common cables के बारे भी, तो day-to-day life में हम जो use कर रहे हैं, यह NM cables, NM cable is otherwise known as rumix cables, क्योंकि rumix एक company का नाम है, company की साब से इतना popular है, तो NM cable के भी कुछ की लोग कहते है, rumix cables, अगर technician से अगर मैं बाग करू, NM cable के भी, NM 8 cable भी कहा जाता है, अगर उसका देखा जाएं कि उसमें क्या है, बेसिकल 3 ORS रहता है, एक होता है hot, यानि कि जो current जिसमें carry होता है, उसको मैं fans भी कहता है, तो और एक वयर रहता है neutral, और जाइशाबात और एक आपा ground वयर रहता है, तो इस देखा जाएं के अन्ता 3 ORS रहता है, अगर देखा है उसको कहां कहां भी यूज होता है, तो बिसिकलि हमारा home घर पे हम ज़्यादार से उसको यूज करते हैं, इंटरियर home wearing मैं कह सकता हूँ, आपका dry wear, क्योंकि जहां पे dry जागा है, तो वहां पे हम NM Kabul को भी यूज कर सकते हैं, अगर अगर देखा जाए, NM Kabul बहुत टाइप्स आता है, उसी टाइप के हिसाब से उसका gauge हम मेजर कर सकते हैं, नर्माली जो 6 gauge 55A का available होता है, तो यह black sheet में आता है, और black sheet में और भी आता है, जो 8 gauge 40A वाला circuit भी आपको market में मिल जाएगा, 10 gauge 30A circuit भी आपको मिल जाएगा, जो basically orange sheet में आता है, 12 gauge 20A circuit भी yellow sheet में available होता है, 14 gauge 15A circuit भी आपको white sheet में मिल जाएगा, and last gray color का जो sheet है, आपको UF cable generally gray sheet में मिलेगा, UF cable क्या होता है, मैं आगे slide में बताऊंगा, तब तक वीडियो के सब जुड़े रही है, तो अब बात करेंगे कुछ second most popular cable है, armored cables, उसमें क्या होता है, कुछ extra protective layers रहता है, इसके बज़े से हमारा wire को और अच्छा protect मिलता है, कि इससे unwanted cord से, और कुछ damage से, तो यह दिखने में इसी तरीके से होता है, बिसिकली उसका जो protect की बज़े से cable का जो core का performance बहुत अच्छा होता है, यह reliability होता है and safety होता है, तो basically outer layer और layer of armored wire और tap dog provide tensile strength उसके layer के बज़े से, उसका strength बहुत अच्छा होता है, अगर हम उसको laying करें, अगर दोनों pole के बीच में हम उसको छुला के रखेंगे, तो फिर भी उसका performance बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि उसमें अंदर armored layer की बज़े से, and tensile strength बहुत अच्छा provide करता है, इस सबसे वाड़ा चीज उसको भी हम ground पे use करते हैं, जहांपे weight मतलग गीला होने जागा जहांपे है, तो हांपे हम armored cable यूज कर सकते हैं, अगर उसका classification रेखा जाएगा, तो basically it is classified into four types, first one is OR, red armor, steel OR armor cable, steel tap armor cable, aluminum or aluminum alloy armor cables, और कहां भी use होता है, basically cable networks, power networks, outdoor and indoor applications and cable deductive में basically use होता है, now, अब हम बात करेंगे, UF cables, जिसको कहा जाता है, underground feeder cables, तो अगर देखा जाए, UF cables नर्मानी, same as our NM cables, लेकिन इसमें और एक अश्यत point है, कि हम उसको direct ground ग्राउंड गुर्यल में उसको हम use कर सकते हैं, जहां पे weight locations यहां भी हम UG feeder cable को use कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो layer होता है, solid plastic sheet में वह अच्छा layer provide करता है, जिसके वज़े से हम weight जगा भी उसको use कर सकते हैं, उसमें एक additional type है कि major जहां पे circuit wiring है, तो आपे भी हम UF cable को भी use कर सकते हैं, अब हम बत करेंगे, low voltage wire के बार, बैसिकली यह wire use होता है, जहां पे 50V से कम power को transmit करना है, तो यह वाला wire हम use कर सकते हैं, बैसिकली यह market में आपका dual 14, 16 goes में available हो रहता है, अगर देखा जाएगा उसका applications तो यह जहां पे low voltage wire को use करना है, जैसे कि doorbell हो या आपका thermostat होगा, sprinkler systems हो या dance camping, lighting हो, तो यहां पे आप low voltage wire को use कर सकते हो, अब बात करेंगे, एक most popular THHN and THWN हुए के बार, सबसे मिले देखेंगे THHN का full form and THWN का full form क्या है, जो THHN stands for thermoplastic high heat resistance nylon coated, and THWN, W मतलब आपका water resistance, you can say thermoplastic high water resistance nylon coated wire, तो दोनों में अंतर ज्यादा नहीं है, उसमें एक चीज है कि as name suggest, जहां पे high heat को यह रेजिस्ट करना है, तो वहां पे हम THHN को use कर सकते हैं, जहां पे water को रेजिस्ट करना है, जहां पे आपका weight location से वहां पे water रेजिस्ट करना चरूरी है, नहीं तो sensor kit होने का चांचा से रहता है, तो वहां पे हम THHN wire को use कर सकते हैं, क्योंकि उसका जो layer रहता है, basically PVC insulated रहता है, वो उसके अंदर जो nylon jacket भी provide करता है, तो यह बहुत बढ़िया performance देता है, basically अगर 75 degree Celsius तो भी operate हो सकते है आपका THHN wire, तो basically THHN, THWN where हम use कर सकते हैं, जहांपे heat को resist करना है और जहांपे white dog को भी resist करना है, तो यह भी available है क्योंकि दोरा, now applications of THHN, THWN जो होता है, basically these are single conductors होते हैं, एक conductor का अंदर या एक seat का अंदर आते हैं, each having its color code insulation, जिसमें insulated होते हैं, and they are protected by plastic or tubular metal conductor, यानि क्या सकते हैं, एक single conductor के अंदर और भी coding होके, tubular metal conduct के अंदर आपका ओयर्स प्रमेड़ेता है, basically hot wires are black, orange, red भी हो सकता है, neutral wire नर्माली आपको white और brown में मिलेगा, and to ground wire आपको green और pilloting में मिल जाएगा, usage जैसे मैंने बताया कि general purpose wearing, lighting, powers, residential and commercial, and only for short exposed wrongs like wearing connections for water heater या garbage disposal, यहां के हम THS and THWN wear को use कर सकते हैं, now last number आ रहा है कि कुछ phone and data wears, normally आप day-to-day live में उसको use करते हो, जो आप mobile charge लगाते हो तो कुछ cable आता है, and जो हमारा TV के लिए जो cables होता है, तो यह हम use करते हैं, एक उसमें कुछ certification लगना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यह बयार रहता है, हमारा tube जो TV होता है, उसके बज़े से current लगने का chances रहता है, जिसे आप picture देख सकते हैं, तो यह cables भी हमारा home appliances में use होता है, now यह ता अबर रहली कुछ cable के बारे में, जैसे मैंने कुछ cable कितने types होता है, और कहां-कहां पर कॉंसे cables यूज करना है, मैंने कुछ idea provide किया, लेकिन उसके अपर और भी depth हम देखेंगे, जैसे एक वीडियो से आप देखोगे, और उस पर और depth हमको दिखने के लिए मिलेगा, फिलाल आज का वीडियो में कुछ सिखेंगे कि इस Armored के कुछ क्या होता है, क्यों हमको उसको यूज करना बहुत ही जड़ी है, कौन सा पॉर्पोस में हम यूज करेंगे, जैसे कि आपको एक्स्टर प्रोटेक्ट प्रोवाइड करता है, इसके बज़े से हम यूज करते हैं, अखिर यह जो ओयर को एक्स्टर प्रोटेक्ट करता है उसका सीट के बज़े से, तो हम पे बहुत जगा पे हम या बाहर पे हम उसको यूज कर सकते हैं, यह भी हम कुछ सिखे हैं कि NM Cables, बिसिकली उसका अधर रवाइज ने NM 0-MX Cables या NM 8 Cables भी कहा जाता है, जो मार्केट में 12, 14 & 16 गाउस का आपका अवेलेबल होता है, तो यह था अबरली आज का Summary Editions, थेंक्यू तो अगर आपको उसमें कुछ डाउट से तो मेरे से चार्ट कर सकते हैं, थेंक्यू फर वाजिंग इस वीडियो.